देश के जीवन में, इतिहास में, एक समय ऐसा आता है, जब वो पुरानी बंदिसों को तोड़ करके, एक नई उर्जा के साथ, नई उमंग के साथ, नई सपनों के साथ, नई संकल्प के साथ, आगे बढ़ने के लिए कदम उठा लेता है. 21 सदी का ये कालखन, और मैं बड़ी गंबीरता से इस पवित्र लोगतंतर के मंदीर में बोल रहा हूं, और लंबे अनुभव के बाद बोल रहा हूं, कि ये कालखन, सदी का ये वो कालखन है, जो भारत के लिए हर सपने सिद्ध करने का अउसर हमारे चरण के लिए है। और हम सब ऐसे टाइम प्रियर्ड में हैं, चाहे हम हैं, चाहे आप हैं, देश के कोटी कोटी जन है, ये टाइम प्रियर्ड बहुत एहम है। बड़ा महत्वकूं है, बड़त लजेव विश्व में, और मैं शब्दों को भी बड़े विश्वात से कहना चाहता हूं, ये कालखन जो घड़ेगा, उसका प्रभाव, इस देश पर आने वाले एक हजार साल तक रहने वाला है। एक सो चालीस करोर देश वाज्यों का पुर्शार्थ, इस कालखन में, अपने पराक्रम से, अपने पुर्शार्थ से, अपनी शक्ती से, अपने सावार्थ से जो करेगा, वो आने वाले एक हजार साल की मजबूत नीव रखने वाला है। और इसलिए, इस कालखन में, हम सबका बहुत बड़ा दाइत्वा है। बहुत बड़ी जिम्बवारी हैं। और ऐसे समय हम सबका एक ही फोकस होना चाहिए। देश का विकास, देश के लोगों के सपनों को पुरा करने का संकल्प, और संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए, जी जान से जुड़ जाना है। झाल